अगर आप भी अपना वज़न घटाना चाहते हैं, अपना मोटापा घटाना चाहते हैं तो ये पांच चीज़ें आपके बहुत काम की हैं। ये पांच चीज़ें जानना आपको बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये पांचों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी वेट लॉस जर्नी में। सो, कौन सी हैं वो पांचों चीज़ें हम डिस्कस करेंगे in detail, but before that let's get started. दोस्तों welcome back to threedhealth, my name is Shrankhala Sharma और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ऐसी पांच चीज़ें जो कि हमें जानना बहुत ज़रूरी है अगर हम अपनी वेट लॉस जर्नी स्टार्ट करने वाले हैं या फिर हम स्टार्ट करने की सोच रहे हैं। सो उनमें सबसे पहली चीज़ आती है हमारी ईटिंग हैबिट्स। काफ़ी सारी मिस्टेक्स हम हमारी ईटिंग हैबिट्स में, हमारे फूड ऑप्शंस में एंड हमारी डाइट में करते हैं। लाइक like, रात को हैवी डाइट लेना, टीवी मोबाइल देखते हुए खाना, अनहेल्दी स्नैक्स लेना, ब्रेकफास्ट स्किप कर देना क्योंकि हम काफ़ी बिजी हैं। कभी हम किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो भूल जाते हैं कि हम डाइट पे हैं, या फिर हम बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं। कई बार हम इमोशनल ईटिंग भी करते हैं, कभी स्ट्रेस में कभी टेंशन में हम ओवर खा लेते हैं, या फिर हम अपनी डाइट में बहुत ज़्यादा सोडियम ले रहे हैं, या फिर हम अपनी डाइट में काफ़ी सारे अनहेल्दी ऑप्शंस को इंक्लूड कर लेते हैं जो कि सो कॉल्ड हेल्दी दिखाए जाते हैं एडवर्टीजमेंट में, या फिर हम सारी चीज़ें ऑलिव ऑयल में ही ले रहे हैं। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमें नहीं करनी है और हमें नोटिस करना है कि इनमें क्या मिस्टेक्स हो सकती है। लाइक जब भी स्ट्रेस में होंगे, टेंशन में होंगे, हम बिंजिंग करते रहेंगे, या फिर हम लेट नाइट जो भी खा रहे हैं डेफिनेटली वो प्रॉपर तरीके से डाइजेस्ट नहीं होगा। सो, इन सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है और इन सारी चीज़ों को वन बाय वन रिमूव कर देना है अपनी लाइफस्टाइल से। अब बात कर लेते हैं हम पीने में क्या गलतियाँ करते हैं। पीने में भी हम काफ़ी सारी गलतियाँ करते हैं। पहली गलती, हम बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीते। हमारा जो वाटर इंटेक होता है काफ़ी लिमिटेड होता है, स्पेशली इन विंटर्स। या फिर हम रात को बहुत ज़्यादा कैफीन ले रहे हैं। कुछ लोग रात रात जग के काम करते हैं तो रात रात में काफ़ी सारी कॉफ़ी, काफ़ी सारी चाय वो लोग पी जाते हैं और हर कप में इतनी सारी शुगर, इतनी सारी कैफीन होती है जो कि हमारे लिए काफ़ी हार्मफुल हो सकती है। प्लस वो हमारा वेट लॉस भी नहीं होने देगी। एंड उसके बाद आते हैं वो लोग जो कि डेली या तो सोडा ले रहे हैं या फिर कोल्ड ड्रिंक ले रहे हैं या फिर कोई भी शुगरी बेवरेज ले रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे वेट को बढ़ाती हैं, उसे घटाने में बिल्कुल भी हेल्पफुल नहीं है। सो सबसे पहले हमें ये शुगरी आइटम अपनी डाइट से हटा देने हैं। लिक्विड शुगर जैसे ही हमारी बॉडी में जाता है वो फटाफट ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है, प्लस जितना भी एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाता है। नींद से रिलेटेड भी हम काफ़ी सारी मिस्टेक्स करते हैं, जैसे कि काफ़ी लोग लेट डिनर करते हैं और डिनर करने के आधे घंटे बाद एज सच सो जाते हैं, तो उनका खाना प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो पाता। सो डिनर करने के बाद थोड़ी सी वॉक ज़रूर करें। कुछ लोग रात को ब्रश करते हैं, वहीं कुछ लोग रात को ब्रश नहीं करते। तो जो लोग ब्रश कर लेते हैं उनकी साइकोलॉजी सेट हो जाती है कि अब हम ब्रश कर चुके हैं, इसके बाद हमें कुछ नहीं खाना है। बट जो लोग ब्रश नहीं कर रहे उनके साथ फुल फ्रीडम होती है, वो कभी भी कुछ भी खा सकते हैं। सो, आज के बाद एक तो हमें ब्रश करने की हैबिट डालनी है, दूसरा टाइमली सोना है, तीसरा डिनर के बाद थोड़ी सी वॉक ज़रूर कर लेनी है या फिर हम अपना डिनर थोड़ा जल्दी करने की कोशिश करेंगे। Now the most important thing, हमारे फिजिकल एक्टिविटी, हम फिजिकल लेवल पे कितने एक्टिव हैं, ये सबसे ज़्यादा और डायरेक्ट इम्पैक्ट डालता है हमारे वेट लॉस पे। हम कितने एक्टिव हैं, हम घर में कितने काम कर रहे हैं। अगर हम सिर्फ घर के ही काम कर रहे हैं तो भी हम बहुत ईजीली फिट रह सकते हैं, क्योंकि घर के जितने भी काम होते हैं एक्चुअल में हमारी काफ़ी सारी कैलोरीज बर्न करते हैं। वहीं काफ़ी सारे लोग टोटली डिपेंडेंट होते हैं अपनी मेड के ऊपर, तो उन लोगों का वेट ऑब्वियसली नहीं जाने वाला, क्योंकि एक घंटे जिम करने से कुछ नहीं होगा, आपको घर में भी एक्टिव रहना पड़ेगा। सो अपनी लाइफस्टाइल सेडेंट्री से मॉडरेट, देन मॉडरेट से हमें हाईली एक्टिव में कन्वर्ट करनी है। उसके बाद धीरे धीरे walk, jogging, running, exercise, yoga, इन सारी चीज़ों को हम अपनी लाइफस्टाइल में धीरे धीरे ऐड करते जाएंगे। और जितना ज़्यादा टाइम हम अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ को देंगे उतना ज़्यादा हम फिट होते जाएंगे, उतनी जल्दी हमारा वेट लॉस होता जाएगा। और अब बात कर लेते हैं उस इंपॉर्टेंट चीज़ की जो कि एक्चुअल में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बट हम लोग उसे रिकग्नाइज तक नहीं करते, उसे काफ़ी अंडर एस्टिमेट करते हैं। That is our attitude towards our weight loss. हम कितने इंस्पायर्ड हैं, हम खुद कितने मोटिवेटेड हैं अपने वेट लॉस को लेके, ये काफ़ी अफेक्ट करता है हमारे वेट लॉस की जर्नी को। अगर हमारे माइंड में ये सेट है कि हमें वेट लॉस करना है एनी हाउ, हमें वॉक करनी है एनी हाउ, हमें जॉगिंग करनी है, रनिंग करनी है, योगा करना है, जो भी फिजिकल एक्टिविटी हम कर रहे हैं, जो भी हमारा प्लान है, जो भी हमारी प्लानिंग्स हैं वो हमें करनी है एनी हाउ, तो डेफिनेटली हम कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकाल लेंगे और उसको डेली करेंगे, रेगुलरली। हम जितना ज़्यादा रेगुलर रहेंगे, जितना ज़्यादा कंसिस्टेंट रहेंगे, उतनी जल्दी हमारा वेट लॉस होगा और वो वेट लॉस उतना ही ज़्यादा नेचुरल होगा और वो वापस कभी नहीं आएगा। सो, हमारा माइंडसेट भी काफ़ी अफेक्ट करता है हमारे वेट लॉस को, हमारी मेंटालिटी, हमारी सोच काफ़ी अफेक्ट करती है हमारे वेट लॉस को। इस टॉपिक पे एक वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है इन डिटेल, अगर आपने चेकआउट नहीं किए तो ज़रूर जाके चेकआउट कर लें। और उसके साथ साथ अपना माइंडसेट आपको चेंज करना होगा towards your weight loss. Weight loss आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी होगी, तभी आपका वेट लॉस होगा, अदरवाइज आप चाहे जो कर लो आपका वेट लॉस नहीं होने वाला। सो, आज के बाद इन पांचों चीज़ों का हम ध्यान रखेंगे, इन पांचों चीज़ों को अपने माइंड में रखेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम अपनी डाइट प्लान करेंगे, अपना शेड्यूल प्लान करेंगे, अपनी लाइफस्टाइल चेंज करेंगे एंड अपना माइंडसेट भी चेंज करेंगे। आई होप दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी हो। अगर लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, stay healthy and stay happy. Thank you so much.